Welcome to A G collection. आज मैं हाजिर हूँ आपके लिए बहुत ही खूबसूरत से प्रीमियम लॉन के सूट्स लेकर के। आज की वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा डिमांडेड वाली होने वाली है। बहुत से लोगों ने काफ़ी बार मुझसे डिमांड किया था कि मैं ये प्रीमियम कलेक्शंस लेकर के आऊँ लॉन के पार्टी वेयर वाले। तो आज मैं पार्टी वेयर पीसेस लेकर के आई हूँ लॉन के, तो वीडियो पूरा देखिएगा। सबसे पहले मैं thanks करना चाहूँगी उनका जिन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया। मेरे पिछले पाकिस्तानी के जितने भी कॉटन वाले जो सूट थे लॉन वाले, उन पे इतने ऑर्डर्स आए हैं कि अभी भी बहुत सारे ऑर्डर्स पेंडिंग पर लगे हुए हैं। Thank you so much. इसी तरह आप मेरे कलेक्शंस को पसंद करते रहिए और वीडियो को आगे ज़रूर शेयर किया करिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बहुत ही खूबसूरत से प्यारे प्यारे से सोबर वाले कलर्स के कलेक्शन रहेंगे। ये पहला आ जाएगा हमारा खूबसूरत सा ये वाला पीस रहेगा। चलिए इसको ओपन करके देखते हैं। आप इसका प्रिंट देखिए, इसकी क्वालिटी देखिए, बहुत ही खूबसूरत प्रिंट हुआ हुआ है। सबसे बड़ी बात यह है कि आगे और पीछे दोनों ही तरफ प्रिंट रहेगा। आप इसका प्रिंट साइज़ लेंथ देखिए, आपको इसमें इतने खूबसूरत खूबसूरत पैचेस मिलेंगे। जब ये सूट रेडी होगा ये बहुत ही हैवी पीसेस लगेंगे, बिल्कुल जैसे कि चार पाँच हज़ार के जो सूट होते हैं वो लुक आएगा इनका। अगर आपने बहुत ही अच्छे टेलर से इसको सिलवाया है तो इसका लुक बहुत ही खूबसूरत आएगा। ये एक इसका पैच रहेगा। मैं इसके सारे पैचेस आपको दिखा दे रही हूँ, आप ये देख सकते हैं। ये दूसरा पैच रहेगा, मॉडल पिक मैं साथ में दूंगी। ये तीसरा पैच रहेगा। पैच पे जो है वो थ्रेड और एम्ब्रॉयडरी का बहुत ही खूबसूरत सीक्वेंस के साथ काम हुआ हुआ है। ये बॉटम आ जाएगा वाइट कलर का और इस पे जो है वो चेक का काम है। बहुत ही खूबसूरत पीस रहेगा। आप साइज़ देख सकते हैं, ये डबल होकर के था बॉटम। ये हमारे इसका नेट का दुपट्टा आ जाएगा, फुल हैवी एम्ब्रॉयडरी रहेगा, पूरा बहुत ही खूबसूरत सा थ्रेड का वर्क हुआ है दो शेड में, आप देख सकते हैं पिंक एंड वाइट में। बहुत ही प्यारा डिज़ाइनर दुपट्टा है, बहुत ही प्रीमियम लुक देगा आफ्टर स्टिचिंग। ये हमारा दूसरा कलेक्शन आ जाएगा खूबसूरत सा। ये मजेंटा रेड शेड है, बहुत ही प्यारा वाला, काफ़ी पीसेस में ये रहेगा। मैं आपको इसका ओपन पूरा करके लुक दिखा देती हूँ। ये आपका फ्रंट पर आएगा। ये अभी जो भी आप पीस देख रहे हैं ये फ्रंट का रहेगा। इनमें तीन डिज़ाइंस दिए हुए हैं, ऊपर, बीच में और नीचे का। ये देखिए इस तरीके से ये सेकंड रहेगा और ये तीसरा डिज़ाइन आ जाएगा इस तरीके से। ये ओवरऑल इसका फ्रंट का लुक रहेगा। मॉडल पिक साथ में रहेगी तो आपको कोई इशू नहीं रहेगा। बहुत ही खूबसूरत पीस है, पूरा थ्रेड का काम हुआ हुआ है सीक्वेंस के साथ में। ये बैक रहेगा पूरा, स्लीव्स का फैब्रिक भी दिया हुआ है। आप साइज़ देख सकते हैं, आराम से हैवी से हैवी लेडीज़ बनवा सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत पीस रहेगा। इसके कुछ पैच का भी वर्क है, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये इसका स्लीव का पैच वर्क आएगा। मॉडल पिक में आप देखिएगा पूरा अच्छे से दिया हुआ है। और ये हमारा आ जाएगा बहुत ही खूबसूरत सा मल्टी कलर का थ्रेड एम्ब्रॉयडरी वर्क का पैच वर्क।
ये इसका बॉटम आ जाएगा। आफ्टर स्टिचिंग इनका लुक बहुत ही खूबसूरत आएगा, पूरा प्रीमियम लुक देता है। और ये इसका प्योर कॉटन मलमल में जो होता है उसमें दुपट्टा रहेगा, सॉफ्ट वाला जो होता है। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा साइज़ और चौड़ाई रहेगी। ढाई मीटर के आसपास दुपट्टा रहेगा। आप लेंथ देख सकते हैं कितना बड़ा दिया हुआ है। ये हमारा तीसरा कलेक्शन आ जाएगा, खूबसूरत सा, बहुत ही प्यारा लाइट ग्रीन जो होता है, बिल्कुल ग्रेश ग्रीन वाला, वो वाला लुक रहेगा। शेड्स इसके बिल्कुल ही न्यू न्यू रहेंगे। आप इसका प्रिंट देख सकते हैं, प्रिंट की क्वालिटी देख सकते हैं। कोई भी कलर वगैरह नहीं जाएगा, गारंटी रहेगी। बहुत ही खूबसूरत पीस रहेगा। साइज़ आप देख सकते हैं, आराम से फाइव सिक्स एक्सएल की लेडीज़ भी बनवा सकती हैं, इतना इसमें साइज़ रहेगा। बहुत ही प्यारे प्यारे पैचेस रहेंगे इसके। ये देख सकते हैं आप, थ्रेड की एम्ब्रॉयडरी हुई है, उस पर सीक्वेंस का काम हुआ हुआ है। काफ़ी सारे इसके पैच वर्क रहेंगे, मैं सभी आपको दिखा दे रही हूँ। ये पहला पैच वर्क है, ये दूसरा पैच वर्क आ जाएगा। इसमें फ्लावर का काम भी हुआ हुआ है। बहुत ही खूबसूरत सा मल्टी कलर में रहेगा। ये तीसरा पैच वर्क आ जाएगा इसका, ये चौथा आ जाएगा, ये इसका बॉटम आ जाएगा, बहुत ही प्यारा सा। ये डबल हो करके है तो आप सोच सकते हैं कितना अच्छा फैब्रिक दिया हुआ है। ये इसका नेट का दुपट्टा आ जाएगा। डुअल शेडेड में एम्ब्रॉयडरी वर्क हुआ हुआ है, जो शेड आपके टॉप में था और वाइट कलर में। ये हमारा चौथा आ जाएगा, बहुत ही खूबसूरत सा गोल्डन शेड में, गोल्डन बेज जो शेड होता है उसमें पोल्का डॉट इसमें लिक्विड जरी का काम हुआ हुआ है, खूबसूरत सा वीव्ड में, जो कि बिल्कुल भी नहीं निकलेगा, वीव्ड है। बहुत ही प्यारी, ये डबल करके है, ये टॉप है। आप देख सकते हैं इसकी लेंथ और चौड़ाई, और ये डबल करके है। और ये इसका पैच वर्क है जो कि स्लीव्स पे लगेगा। बहुत ही हैवी पैच वर्क है। इसमें सिल्वर जरी का काम भी हुआ हुआ है। कैमरा कैच नहीं कर पा रहा है तो मैं आपको थोड़ा करीब से भी दिखाऊंगी कि आप इसकी एम्ब्रॉयडरी अच्छे से देख सकें। ये पूरा थ्रेड की हैवी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। ये तीन चार वो स्लीव का था, ये दामन का है, ये दो और भी पैच वर्क हैं, एक ये पैच वर्क और दिया हुआ है। ये सभी पिक में हैं, आप देख करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कहाँ कहाँ लगेगा। ये आप इसका करीब से एम्ब्रॉयडरी देखिए, बहुत ही खूबसूरत मल्टी कलर में एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। ये इसका बॉटम रहेगा, फुल हैवी प्रिंटेड, फ्रंट और बैक दोनों ही प्रिंट रहेगा। इसी तरह ये डबल करके है तो आप सोच सकते हैं कि कितना ज़्यादा फैब्रिक दिया हुआ है। ये इसका नेट का दुपट्टा रहेगा, फुल डिज़ाइनर पीस है। इसके नेट के दुपट्टे के दोनों एंड में ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ पैच वर्क दिया हुआ है। आप पिक में देखिएगा, मॉडल के दुपट्टे में है। ये कट करके इनके नीचे में और ऊपर पे दुपट्टे में लगेगा ये, तो इससे दुपट्टे की लेंथ और भी बढ़ जाएगी और ख़ूबसूरत हो जाएगी।
पूरा फुल डिज़ाइनर लुक आएगा। ये हमारा आ जाएगा अनदर डिज़ाइन, बहुत ही खूबसूरत प्रिंट में रहेगा। बहुत ही हैवी सीक्वेंस वर्क इस पर भी आएगा इसके पैच वर्क में। ये इसका फ्रंट है, दामन का आप प्रिंट देख सकते हैं। इनकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा उम्दा प्रीमियम रहेगी। आप इसका साइज़ देखिए, इसका प्रिंट देखिए, कलर वगैरह बिल्कुल भी नहीं जाएगा, गारंटी है। ये स्लीव्स है, बहुत ही खूबसूरत पीस रहेगा। ये इसके स्लीव का पैच वर्क है, पूरा थ्रेड का काम हुआ है, सीक्वेंस वर्क है और बहुत ही सुंदर सा इस पे मल्टी कलर का वर्क भी है। आप ये करीब से देख सकते हैं। कैमरा इतने अच्छे से कैच नहीं कर पा रहा है, इसीलिए मैंने पिक भी लगा रखी है। ये इसके दामन का आ जाएगा पैच वर्क, आप देख सकते हैं कितना घना पैच वर्क है। बहुत ही खूबसूरत सा एम्ब्रॉयडरी। आफ्टर स्टिचिंग इनका लुक खिल के आता है इन सूटों का। प्रीमियम पार्टी वेयर लुक देते हैं ये, आप इन्हें पार्टी में कैरी कर सकते हैं। एक पैच वर्क ये भी दिया हुआ है। ये इसका बॉटम आ जाएगा, बिल्कुल प्योर मलमल टाइप का है, सॉफ्ट जो फैब्रिक होता है। ये इसका कॉटन मलमल का दुपट्टा आ जाएगा। आप लेंथ देखिए और इसके ऊपर का प्रिंट देखिए, बहुत ही शानदार, बिल्कुल खिला खिला सा और बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक रहेगा। ये हमारा लास्ट बट नॉट लीस्ट बहुत ही खूबसूरत कॉम्बिनेशन में स्टील ग्रे में हमारा सूट आ जाएगा। ये ये फ्रंट रहेगा और ये इसके स्लीव्स रहेंगे। इसमें फुल बैक प्रिंट भी आएगा, सभी में बैक प्रिंटेड रहेगा। ये देखिए, इसका भी बैक पूरा फुल प्रिंट रहेगा। कोई भी सूट ऐसा नहीं है जिसके बैक में प्रिंट ना हो, सभी प्रिंटेड रहेंगे with embroidery, heavy embroidery patch work. ये इसके आप पैच वर्क देखिए, कितना खूबसूरत इस पे वर्क हुआ हुआ है। कैमरा इतना ब्यूटीफुली कैच नहीं कर पा रहा है। बहुत ही शानदार पैचेस रहेंगे इसके। इसमें कहीं ना कहीं सिल्वर जरी का काम हुआ है तो वो लुक बहुत ही अच्छा आ रहा है, जो कि बहुत ही क्लियरली कैमरे में नहीं आ पा रहा है। एक पैच वर्क ये भी इसका रहेगा, एक पैच वर्क इसका ये फुल सीक्वेंस पैच वर्क है ये वाला, ये कट करके लगेगा पूरा। मॉडल पिक मैं साथ में दूंगी। ये दामन का पैच वर्क है, कितना हैवी है आप देख सकते हैं, फुल थ्रेड का काम हुआ हुआ है। ये इसका बॉटम आएगा, बॉटम जो है पूरा सिफली चिकनकारी का काम हुआ हुआ है, हैवी वाला, स्टील ग्रे कलर का बॉटम रहेगा। आप इसका वर्क देखिए, पूरा फुल वर्क आएगा हैवी, और ये डबल करके है, ये बॉटम का फैब्रिक डबल करके है, ये बहुत ज़्यादा फैब्रिक दिया हुआ है। ये हमारा दुपट्टा आ जाएगा प्योर लॉन कॉटन का, बिल्कुल सॉफ्ट वाला, फुल प्रिंटेड। कोई भी कलेक्शन पसंद आए तो जल्द से जल्द बाय करिएगा। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.